Top 5 Most Expensive School in India क्या आपने कभी इंडिया के ऐसे स्कूलों के बारे में सुना है जिस स्कूल की फीज सतर लाग रुपियें से भी जादा है इंडिया में बहुत लोग सोचते हैं कि इंडिया एजुकेशन सिस्टम दूसरे विक्सित देशों के एजुकेशन सिस्टम की बरावरी नहीं कर पाएगा लेकिन मैं आपको बता दूं कि इंडिया एजुकेशन सिस्टम बहुत तेजी से बढ़ रहा है और आने वाले समय में बहुत सारे देशों को पीछे भी छोड़ देगा इंडिया के बहुत सारे स्कूल दुनिया के सबसे जादा महिंगे स्कूलों में से एक है इस वीडियो में आप इंडिया के पांच सबसे जादा महिंगे स्कूलों के बारे में जानेंगे और इन स्कूलों के फीछ जानकर आपके होस उड़ जाएंगे नमबर फाइफ दूनिया स्कूल देहरादून में इस्तित दून स्कूल केवल बॉइस स्टुडेंटों के लिए है इस स्कूल में राजिव गादी जोतिराव आदित्य सिंधिया जैसे मंत्री और साथ ही अलीफ फजल इमा साथ जैसे एक्टर्स ने अपनी स्कूली सिक्सा प्राप्त की है यहीं नहीं इन स्कूल में पड़ 25,000 रुपे हैं और एड़िशन फीच चार लाव इस स्कूल को 1935 में बनाया गया था और इसका कैमपस 22 एकर में फैला हुआ है इस स्कूल को 1959 में बनाया गया था जो कि एसया का सबसे पुड़ाने बोर्डिंग स्कूल में से एक है यहाँ स्कूल स्कूल के खुबसूरत पहारों के बीज मौजूद है जिसका कैमपस पेती सेकर में फैला है इस स्कूल में पुस्तकालाई पड़योकसाला इंटरनेट जैसे सारी सुविदाये हैं यहाँ से पड़े हुए चात्रों की लिस्ट में मसूर, लेखक, रस्किन बॉंड, मंत्री विभद्र सिंग, एक्टर कुमार गॉर्डव, गोलफर जीव मिलखा सिंग और ललित मोधी सामिल है स्कूल की वार्षिक फीज पांच लाग रुपे हैं और एडमिशन फीज एक लाग रुपे और ये फीज नौन रिफंडेवल फीज है यहाँ स्कूल 110 एकर पर फैला है यहाँ स्कूल केवल लड़कों को सिक्सा परदान करता है यहाँ से पड़े हुए छातरों की लिस्ट में एक्टर सलमान खान, अरबाद खान, डारेक्टर अनुरा कस्यप जैसे मसूर नाम है यह स्कूल इंडिया के सबसे फेमस स्कूलों में से एक है इसकी सतापना 1837 में हुई थी और इस स्कूल में इंडिया के सबसे अमीर आदमी मुके संबाने भी स्कूल में पढ़ चुके हैं इस स्कूल की अभी के समय में वारसिक फीज 13,00,00 रुपे है इस स्कूल की फीज 7,00,00 के आसपास है यहां एडमीशन के लिए छात्रों को एंट्रेंश टेस्ट देना होता है और साथ ही एक साल तक सभी नए छात्रों को प्रोवेशनल पीरिट में रखा जाता है जिन में जो छात्र अच्छा परफॉर्म नहीं करते उनका एडमीशन रद्द कर दिया जाता है एड्मिशन के समय दो लाग फीर सिक्यरिटी एवं बाकी खर्च के लिए जमा करना होता है नमबर एक वोट स्टॉक स्कूल मसूरी वोट स्टॉक स्कूल भारत की आजादी से पहले के समय में इस्तित सबसे पुराना बोर्डिंग स्कूल है यहां पढ़ाई के सांसांथ इसाय धर्म के तौर तरीकों को फॉलो किया जाता है यहां भारत के महेंगे स्कूलों की लिस्ट में सबसे टॉप पर है क्योंकि यहां चात्रों को पढ़ने के लिए कम से कम पंदर लाग फीज देना आवस्यक है यहां इस्कूल 250 एकर में बना हुआ है जहां चात्र चात्राओं के लिए पढ़ाई के सांसांथ रहने की सुविधा भी है वो डिस्टॉक स्कूल से अभिनेता टॉम ऑल्टर जैसे कई मसूर हस्तियों ने सिक्सा प्राप्त की है तो यह थे भारत के सबसे महंगे स्कूल जहां पढ़ना आम आदमी के बचट से बाहर है दोस्तो आपको यह वीडियो कैसे लगी कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं अगर आपको यह वीडियो पसंद आई तो इसे लाइक सेर करना ना भूले रोज ऐसे वीडियो के लिए मेरे चैनल को सस्क्राइब करें थैंक्स फॉर वाचिंग